जैसा कि कहा जाता है कि जैसी lesya में व्यक्ति मरता है उसी lesya में वो पैदा होता है। तो क्या है आखिर lesya? तो इसी lesya के बारे में आज हम जानेंगे। चित्त में उठने वाली विचार तरंगों को lesya कहा गया है। जैसे हवा का झोंका आने पर सागर में लहरों पर लहरें उठनी प्रारंभ हो जाती है, वैसे ही आत्मा में भाव कर्म के उदय होने पर विषय विकार के विचार उठने लगते हैं। lesya आत्मा का परिणाम अध्यवसाय विशेष है। मन के अच्छे बुरे विचार या भाव है। जिस प्रकार जिस प्रकार स्फटिक रत्न के छिद्र में जिस रंग का धागा पिरोया जाता है, रत्न उसी रंग का दृष्टिगोचर होता है। उसी प्रकार आत्मा भी राग, द्वेष, कषाय आदि विभिन्न संयोगों से या मन वचन काया के योगों से वैसे ही रूप में परिणत हो जाती है। jain विचारकों के अनुसार lesya की परिभाषा ये है कि जो आत्मा को कर्म से लिप्त करती है या जिसके द्वारा आत्मा कर्म लिप्त होती है अर्थात बंधन में आती है, उसे lesya कहते हैं। उत्तराध्ययन सूत्र में lesya का अर्थ आभा, कांति, प्रभा या छाया भी किया गया है। जैसे पदार्थों का रंग होता है या वर्ण होता है, उसी प्रकार मनोभावों और विचारों का भी एक रंग या वर्ण होता है, जिसे आभा, प्रभा और कांति कहा जाता है। इसे ही lesya कहते हैं। प्रत्येक वस्तु का अपना एक प्रभा मंडल होता है जिसे ओरा कहते हैं, जो वस्तु से निकलने वाली सूक्ष्म प्रभा को सूचित करता है। किसी का प्रभा मंडल शुभ उज्जवल होता है तो किसी का मलिन और किसी का एकदम मलिन होता है। जिस जीव की जैसी मनोभावना, चिंतन, आचरण, व्यवहार होता है, उसकी lesya भी उसी प्रकार की होती है। इसलिए lesya एक प्रकार से आंतरिक मनोभावों का थर्मामीटर है, ऐसा कह सकते हैं। lesya का उद्गम कषाय और योग है। जहाँ इन दोनों का अभाव होता है वहाँ lesya नहीं होती है। उदाहरण के लिए चौदहवें गुणस्थान यानी अयोगी केवली में और सिद्धों में कषाय और योग न होने से lesya नहीं होती है। कषायों की मंदता तीव्रता के अनुसार आत्मा के भावों में परिणमन होता रहता है। लेश्याएं मनोभावों का वर्गीकरण मात्र नहीं है, वरन चरित्र के आधार पर किए गए व्यक्तित्व के प्रकार भी है। किसी भी बात के लिए व्यक्ति की प्रतिक्रिया की मानसिकता को भी lesya कहा जा सकता है। भावों की मलिनता और पवित्रता के आधार पर lesya के अनेक भेद किए गए हैं, पर यहाँ पर हम मुख्य छह भेद के बारे में जानेंगे। कृष्ण, नील, कापोत, तेजस, पद्म और शुक्ल। ये सभी लेश्याएं द्रव्य और भाव दो प्रकार की होती है। द्रव्य लेश्या यानी आत्मा के द्वारा ग्रहण किए गए जो पुद्गल या परमाणु लेश्या रूप में परिणमन करते हैं उन्हें द्रव्य लेश्या कहते हैं और ये वर्ण, गंध, रस और स्पर्श सहित होते हैं। भाव लेश्या यानी आत्मा का अध्यवसाय या अंतःकरण की वृत्ति को भाव लेश्या कहते हैं। प्रथम तीन लेश्याएं अशुभ है और बाद की तीन लेश्याएं शुभ है। अशुभ लेश्याएं जीव को दुर्गति में लेकर जाती हैं तो शुभ लेश्याएं व्यक्ति को सद्गति में ले जाती हैं। सबसे पहले जानते हैं कृष्ण लेश्या के बारे में। पांच आश्रव का सेवन करने वाले, छह काय हिंसक, आरंभी, क्रूरता से जीव हिंसा करने वाले व्यक्ति कृष्ण लेश्या वाले होते हैं। इस अवस्था में व्यक्ति के विचार अत्यंत निम्न कोटि के क्रूर, असंयमी और अविवेकी होते हैं। अपनी शारीरिक, मानसिक और वाचिक क्रियाओं पर नियंत्रण नहीं रख पाते हैं। अपने इंद्रियों पर नियंत्रण न रख पाने के कारण सदैव इंद्रियों के विषयों की पूर्ति में मग्न रहते हैं। विषयों की पूर्ति के लिए हिंसा, चोरी, व्यभिचार आदि हिंसक कार्य करने में भी उन्हें तनिक भी अरुचि नहीं होती है। अपने छोटे से स्वार्थ के लिए दूसरों का बड़े से बड़ा अहित करने में भी संकोच नहीं करते। दूसरों को निरर्थक पीड़ा देना, त्रास देना, इसमें इनको बहुत ही आनंद आता है। ऐसे मनुष्य के मन में मलिनता भरी होने के कारण सामान्यतः उनका मुखमंडल भी भयानक और क्रूरता से युक्त दिखाई देता है। अब जानते हैं नील लेश्या के बारे में। जो व्यक्ति अपने को सुरक्षित रखता हुआ अन्य को हानि पहुंचाने की चेष्टा करता है वो नील लेश्या वाला होता है। इस अवस्था के जीव विषय वासना से युक्त, मायावी, कपटी, मृषावादी, ईर्ष्यालु, कदाग्रही, रसलोलुप, अति निद्रा लेने वाला और प्रमादी होता है। वो अपनी सुख सुविधा का सदैव ध्यान रखता है और अपने हित के लिए दूसरों का अहित करने में संकोच नहीं करता। यहाँ तक कि वो अपने अल्प हित के लिए दूसरों का बड़े से बड़ा अहित भी कर देता है। जिन प्राणियों से उसका स्वार्थ रहता है उन प्राणियों का पोषण न्याय के अनुसार वो कुछ ध्यान अवश्य रखता है, लेकिन उसकी मनोवृत्ति दूषित ही रहती है। जैसे बकरा पालने वाला बकरे को इसलिए नहीं खिलाता कि उससे बकरे का हित होगा, बल्कि इसलिए खिलाता है कि उसे मारने पर अधिक मांस मिलेगा। ऐसा व्यक्ति दूसरे का बाहरी रूप में जो भी हित करता दिखाई देता है उसके पीछे उसका गहरा स्वार्थ रहता है।
अब जानते हैं कापोत लेशिया के बारे में। कृष्ण और नील लेशिया से कुछ शुभ किंतु अन्य लेशियाओं से मलिन चंचल परिणामों को कापोत लेशिया कहा जाता है। उत्तराध्ययन सूत्र के अनुसार कापोत लेशिया वाला अत्यधिक हंसने वाला, दुर्वचन बोलने वाला, चोर स्वभाव वाला होता है। उसकी कथनी और करनी भिन्न होती है, मनोभावों में सरलता नहीं होती, कपट और अहंकार होता है। वो अपने दोषों को छिपाने की कोशिश करता है, आत्म प्रशंसा और पर निंदा में तत्पर रहता है, दूसरे के धन का अपहरण करने वाला और ईर्ष्यालु भावों से युक्त होता है। फिर भी ऐसा व्यक्ति दूसरों का अहित तभी करता है जब उससे उसका स्वार्थ सिद्ध नहीं होता है। चौथी लेशिया है तेजोलेशिया। तेजोलेशिया को पीत लेशिया भी कहा जाता है। ये लेशिया इन तीनों लेशियाओं से श्रेष्ठ मानी गई है। इस लेशिया वाला जीव सरल स्वभावी, नम्र, निष्कपट, धार्मिक, आकांक्षा रहित, विनीत, संयमी, पाप से डरने वाला होता है। कार्य अकार्य का ज्ञान, क्या करने योग्य है, क्या करने योग्य नहीं है, क्या बोलने योग्य है, क्या बोलने योग्य नहीं है, क्या सुनने योग्य है, क्या सुनने योग्य नहीं है, क्या देखने योग्य है और क्या देखने योग्य नहीं है, इस प्रकार प्रत्येक कार्य में विवेक चेतना का उपयोग करता है। वो अपनी ऊर्जा अपनी ऊर्जा को व्यर्थ नहीं गंवाता। उसके मनोभावों में दूसरे के कल्याण की भावना भी होती है। वो प्रिय, दृढ़ धर्मी और परहितैषी होता है। ऐसा व्यक्ति दूसरे का अहित भी करता है, केवल उस स्थिति में जब दूसरे उसके हितों का हनन करते हैं। अब जानते हैं पांचवी लेशिया पद्मलेशिया के बारे में। उत्तराध्ययन सूत्र के अनुसार मंदतर कसाई, प्रशांत चित्त, जितेंद्रिय अवस्था पद्मलेशिया के लक्षण है। इस अवस्था में क्रोध, मान, माया, लोभ रूपी अशुभ मनोवृत्तियां अति अल्प अर्थात प्राय समाप्त हो जाती है। प्राणी संयमी या योगी होता है। आसक्ति अत्यल्प होने से उसमें त्याग वृत्ति रहती है। इंद्रिय विषयों से विमुखता आती है और वो अल्पभाषी, उपशांत और जितेंद्रिय होता है। तेजोलेश्या परिणामी को सत्य का ज्ञान होता है और पद्मलेश्या परिणामी सत्य को जीना प्रारंभ कर देता है। वो मार्ग का ज्ञाता ही नहीं अपितु पथिक भी बन जाता है। उसमें मंदतर कषाय की स्थिति रहती है। अब जानते हैं छठी लेशिया शुक्ल लेशिया के बारे में। धर्म ध्यान और शुक्ल ध्यान में प्रवेश लेने वाला शुक्ल लेशिया युक्त होता है।
पिछली सारी मनोवृत्ति के सभी शुभ गुण इस अवस्था में वर्तमान रहते हैं, लेकिन इसमें उनकी विशुद्धि की मात्रा अधिक होती है। जीव उपशांत, जितेंद्रिय और प्रसन्नचित्त होता है। उसके जीवन का व्यवहार इतना मृदु होता है कि वो अपने हित के लिए दूसरों को तनिक भी कष्ट नहीं देना चाहता है। इष्ट अनिष्ट, अनुकूल प्रतिकूल सभी संयोगों में राग द्वेष नहीं करता। निंदा स्तुति, मान अपमान, पूजा गाली, शत्रु मित्र सभी स्थितियों में समत्व भाव में रहता है। बिना किसी अपेक्षा के वो मात्र स्वकर्तव्य के परिपालन में जागरूक रहता है। सदैव स्वधर्म और स्वस्वरूप में निमग्न रहता है। लेश्याओं को समझने के लिए jain आगम में जामुन का एक प्रसिद्ध दृष्टांत दिया गया है। छह मित्र यात्रा करते हुए एक बगीचे में पहुंचे। वहां उन्होंने फलों से लदा हुआ जामुन का एक वृक्ष देखा। सबके मन में फल खाने की इच्छा पैदा हुई। पहला मित्र बोला, जो कि कृष्ण lesya वाला था, उसने बोला कि मित्रों चलो इस वृक्ष को गिरा देते हैं, फिर आराम से जामुन खाते हैं। ये मनुष्य इतना व्यग्र और लालची है कि उसे अपनी भूख मिटाने या स्वाद के लिए जामुन के इस वृक्ष को काटने के लिए भी कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं होती है। तो दूसरा मित्र जो नील lesya वाला होता है वो कहता है कि पूरा वृक्ष गिराने से क्या लाभ, बड़ी बड़ी डालियाँ तोड़ लेते हैं जिनमें जामुन लगे हुए हैं। इस पर तीसरा मित्र जो कापोत lesya वाला होता है वो कहता है कि भाई सभी डालियाँ बेकार में क्यों काटते हो, जिन डालियों पर फल के गुच्छे लगे हैं केवल उन्हीं डालियों को ही हम काट लेते हैं, तब भी हमारा काम हो जाएगा। चौथा मित्र जो तेजो lesya वाला था उसने कहा कि नहीं नहीं, शाखाएं तोड़ना अनुचित है, फल के गुच्छे तोड़ तोड़ देते हैं उतना ही पर्याप्त होगा हम सबके लिए। इतने में पांचवा मित्र जो पद्म lesya वाला होता है वो कहता है कि फल के गुच्छे तोड़ने की क्या आवश्यकता है, इसमें तो कच्चे पक्के सभी फल होंगे, हमें तो पके मीठे फल खाने हैं, फिर कच्चे फलों को क्यों नष्ट करें, क्यों तोड़ें। ऐसा करो पेड़ों को झकझोर दो ताकि पके पके फल नीचे गिर जाए। इस पर छठा मित्र जो शुक्ल lesya वाला था उसने कहा कि क्यों पेड़ को झकझोरते हो, वृक्ष को क्षति क्यों पहुंचाते हो, जमीन पर कितने ही पके हुए जामुन गिरे पड़े हैं, इन्हें ही उठाकर खा लो। तो ये दृष्टांत के माध्यम से स्पष्ट होता है कि एक ही विषय को लेकर विचारों के प्रति भावों में कितनी भिन्नता होती है। इस भिन्नता के आधार से छह भाव लेश्याओं का वर्णन हमने इस वीडियो में देखा।
अब जानते हैं किस lesya वाला मरकर कौन सी गति में जाता है। तो उत्तराध्ययन सूत्र में कृष्ण, नील और कापोत lesya को दुर्गति का कारण यानी नरक तिर्यंच गति का हेतु बताया गया है और तेजो, पद्म और शुक्ल lesya को मनुष्य और देव गति बंध का कारण बताया है। कहीं कहीं पर यह भी उल्लेख मिलता है कि कृष्ण lesya से नरक गति, नील lesya से स्थावर स्थावर योनि, कापोत lesya से पशु पक्षी रूप तिर्यंच गति, तेजो lesya से मनुष्य गति, पद्म lesya से सामान्य देव गति और शुक्ल lesya से उच्च देव गति या सिद्ध गति प्राप्त होती है। लेश्याओं में बदलाव आता है और लाया भी जा सकता है। उच्च lesya के गुणों का व्रत, नियम, तप, त्याग, ध्यान, साधना, भावना आदि योगों से उच्च lesya आ सकती है और विपरीत योगों से प्रशस्त lesya भी घिरकर अप्रशस्त बन सकती है। इसलिए हर साधक को lesya विशुद्धि के लिए हर पल जागृत रहने की जरूरत है। तो ये थी छह लेश्याओं से संबंधित संक्षिप्त जानकारी। आपको क्या लगता है आप में कौन सी lesya है, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।